नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत है आपका स्टडी विद civil buddy में। और जैसा कि आपको पता है, हम बात कर रहे हैं estimate and costing के लेक्चर नंबर ट्वेल्व की। इससे पहले का जो लेक्चर था हमारा, वो लेक्चर नंबर था इलेवन, जो हमने डिस्कस कर लिया था। अगर आपने वो नहीं देखा है तो आप उसका लिंक आप डिस्क्रिप्शन से ले सकते हैं और वहाँ से आप वीडियो देख सकते हैं, या फिर ऊपर आई आइकन है, वहाँ से आप जाके डायरेक्टली देख सकते हैं। अब बात कर लेते हैं लेक्चर नंबर ट्वेल्व की कि लेक्चर नंबर ट्वेल्व हम क्या बात करने वाले हैं। लेक्चर नंबर ट्वेल्व में बेसिकली जो sanitary Engineering है उससे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट होते हैं, उनके बारे में बात करेंगे। और अगर हम बात करें सबसे पहले sanitary Engineering की, और सबसे पहला टॉपिक होगा उसमें सेप्टिक टैंक की। तो सेप्टिक टैंक के क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं उनको हम पढ़ने से पहले ये देख लेते हैं कि सेप्टिक टैंक कैसा होता है और उस देखने में कैसा होता है, और आपको एग्जाम में जो क्वेश्चन मिलने वाले हैं तो उनके लिए आपको पहले ये समझना ज़रूरी है कि उसकी स्ट्रक्चर कैसी होती है। तो आपके सामने मैं एक सेप्टिक टैंक दिखा रहा हूँ। इस सेप्टिक टैंक में आपको जो चीज़ें ध्यान में रखनी है वो ये है कि दो कंपार्टमेंट है इसमें, ठीक है। एक तो है आपका एफ्लुएंट, ठीक है ना, यहाँ से एफ्लुएंट एफ्लुएंट आएगा, मतलब इसमें एक यहाँ पर क्या है, एंट्री पॉइंट है, ठीक है ना। जैसे यहाँ पर क्या होगा कि कोई मान लीजिए कोई घर है या कोई भी कॉलोनी है, उससे वहाँ से क्या होगा कि आपके सेप्टिक टैंक में क्या हो रहा होगा, यहाँ से वेस्ट आ रहा होगा, ठीक है ना। तो ये वेस्ट है, इस वेस्ट की एंट्री हो रही है कहाँ पर, यहाँ पर, इस तरह से यहाँ पर एंट्री होगी, ठीक है। अब ये ध्यान रखना, यहाँ पे इनलेट जो डिप पाइप है, इस इनलेट डिप पाइप, डिप पाइप से इस तरह से यहाँ पर क्या होगा कि वेस्ट आएगा आपके पास में, वेस्ट वाटर वगैरह जो वेस्ट है वो चीज़ आएगी यहाँ पर इस तरह से। और जो इसमें जिनका वेट ज़्यादा है वो धीरे धीरे क्या हो गए, यहाँ बेस पर आके क्या हो जाएंगे, सेडिमेंट की तरह यहाँ पे इकट्ठे हो जाएंगे। जो सेडिमेंटेशन होना वो सेडिमेंटेशन हो जाएगा। उसके अलावा जो स्कम होगा वो स्कम ऊपर आपको यहाँ दिखाई देगा। तो जो ऊपर की आपको लेयर दिखाई दे रही है, बेसिकली ये जो लेयर है ये स्कम है, ये आपका एफ्लुएंट है, यहाँ पे सेडिमेंट है, ठीक है ना। जो यहाँ पर ये जमा हो रहा है ये सेडिमेंट होगा, वो सेडिमेंटेशन की वजह से सेडिमेंट यहाँ पे क्या हो जाएगा, जमा हो जाएगा, ठीक है। इस सेडिमेंट को जो सेडिमेंटेशन की वजह से यहाँ जमा होता है इसको बोलते हैं स्लज, ठीक है ना, इसको बोलते हैं स्लज। जो यहाँ जमा होगा इसको बोलेंगे स्लज। ये एफ्लुएंट है हमारा जो आया है, यहाँ पर ऊपर आपके स्कम होगा। अब क्या होता है, यहाँ पर एक वॉल बनाई जाती है, ध्यान रखना ये वॉल बनाई गई है इस तरह से आपको दिख रही होगी। और इस वॉल में क्या होता है, एंट्री, एंट्री के लिए, मतलब यहाँ पर दूसरे कंपार्टमेंट में वाटर जा सके, यानी कि जो वेस्ट है वो वेस्ट यहाँ जा सके, उसके लिए यहाँ पर क्या है, ओपनिंग दी जाती है। ये जो वॉल बनाई जाती है इसको बोलते हैं वेफल वॉल, ध्यान रखना इस वॉल को बोला जाता है वेफल वॉल। फिर क्या होता है, इस दूसरे कंपार्टमेंट में वाटर आएगा, यानी कि जो वेस्ट वाटर है वो यहाँ आएगा, जो सेडिमेंट अब होना होगा सेडिमेंटेशन वो यहाँ पर फिर हो जाएगा। उसके अलावा ये वाला जो वाटर है वेस्ट वाटर फिर यहाँ से वापस एफ्लुएंट की तरह से निकाल दिया जाएगा। तो ध्यान रखना इन्फ्लुएंट का और एफ्लुएंट का मतलब ये समझना कि इन्फ्लुएंट तो मतलब हुआ इन, यानी आने वाला, ठीक है ना, और एफ्लुएंट है मतलब बाहर जाने वाला। इन्फ्लुएंट यहाँ से आया और ये यहाँ से लेके और फिर ये यहाँ से बाहर निकल जाएगा, इस तरह से जाता है, ठीक है। और जो चीज़ें यहाँ पर जमा हो सकती हैं यानी इकट्ठी हो सकती हैं बेस में, वो यहाँ इकट्ठी हो जाएंगी जिनका वेट ज़्यादा है।
अब याद रखना यहाँ पर क्या है, एक ओपनिंग दी जाती है, ठीक है ना, जिसको आपको पता है मैन होल बोलते हैं, इस ओपनिंग को बोलता है मैन होल, ठीक है। एक मैन होल दिया जाएगा यहाँ पर, ठीक है ना, तो दोनों जगह पर आपके मैन होल दिया जाएगा, दोनों दोनों का आपका कवर प्रोवाइड करना होगा, ठीक है ना, दोनों टैंक का दो कंपार्टमेंट है, tank compartment number one, compartment number two. तो ये जो पूरा स्ट्रक्चर है, इस पूरे स्ट्रक्चर को बोला जाता है सेप्टिक टैंक। आगे क्या होता है, इस सेप्टिक टैंक से आगे फिर सेप्टिक टैंक और प्रोवाइड किया जाता है, तो वो भी मैं बता देता हूँ। क्या होता है कि मान लीजिए आपके जैसे ये घर है, ठीक है ना, आपका यहाँ पर घर है, घर से आपका वेस्ट वाटर जो निकल रहा है, वेस्ट जो है वो जा रहा है सेप्टिक टैंक में। सेप्टिक टैंक में आपके दो अलग अलग कंपार्टमेंट बने हुए होते हैं। फिर सेप्टिक टैंक से ये जाएगा आपके सेप्टिक टैंक से फिर आएगा सोक पिट में, ठीक है ना, जिसको हम सीपेज पिट भी बोलते हैं, इसको सोक पिट भी बोलते हैं, ठीक है ना, सोक पिट में जाएगा फिर ये। सोक पिट में क्या होता है कि आपके छोटे छोटे हॉल्स बनाए जाते हैं यहाँ पर और नीचे ग्रेवल वगैरह फिल किया जाता है। तो यहाँ से ये क्या होता है कि ये वेस्ट बाहर निकलेगा और ये जो मिट्टी होगी आपकी सॉइल होगी उसमें जाके क्या हो जाएगा, सीपेज हो जाएगा, वहाँ जाके ये सोख लिया जाएगा। तो इसको सोक पिट या सीपेज पिट भी बोलते हैं। अब क्या होता है एग्जाम में इन्हीं चीज़ों से क्या है, आजकल एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, ठीक है ना, आपसे एग्जाम में ये इन्हीं चीज़ों से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो चलिए इंपॉर्टेंट जो चीज़ें हैं उनके बारे में डिस्कस कर लेते हैं sanitary Engineering से। पहली चीज़ तो ये कि आपसे ये बोला जाता है कि जो सेप्टिक टैंक होता है उसकी मिनिमम विड्थ कितनी होती है, तो सेप्टिक टैंक की मिनिमम विड्थ 75 सेंटीमीटर होती है, ठीक है। मिनिमम जो विड्थ होगी सेप्टिक टैंक की वो 75 सेंटीमीटर होगी। मिनिमम लिक्विड की जो डेप्थ आपको बनानी है वो होगी थ्री फीट थ्री इंचेज, यानी कि लगभग वन मीटर के आसपास। तो हमको बेसिकली मिनिमम का क्राइटेरिया पढ़ना है कि सेप्टिक टैंक में मिनिमम विड्थ कितनी है, मिनिमम लिक्विड की जो डेप्थ है वो कितनी रखनी है। मिनिमम फ्री बोर्ड जो होता है वो थर्टी सेंटीमीटर से लेके फोर्टी फाइव सेंटीमीटर रखना है। फ्री बोर्ड का मतलब देखो आपको पता होगा ऑलरेडी, फिर नहीं पता जिन बच्चों को समझ लो। जैसे मान लीजिए टैंक है और इसमें पानी भरा हुआ है इतना, ठीक है ना, पानी की डेप्थ इतनी है, तो इसमें वो हाइट जहाँ पानी नहीं भरा हुआ है, यानी कि ये जो ये हाइट है तो ये कहलाती है आपकी फ्री बोर्ड। क्या कहलाती है? फ्री बोर्ड कहलाती है। तो ये फ्री बोर्ड जो है वो कितना होगा, ये थर्टी सेंटीमीटर से लेके फोर्टी फाइव सेंटीमीटर तक होता है किसमें, सेप्टिक टैंक में। इसके अलावा जो पार्टीशन वॉल जो बनाई जाती है, जिसको मैं वेफल वॉल बोल रहा था, पार्टीशन वॉल वो है वो ऊंची रखी जाती है, यानी उसकी जो राइस है वो रखा जाता है लगभग कितना, फिफ्टीन सेंटीमीटर का। और जो कनेक्टिंग पाइप होता है उसका जो डायमीटर होता है, कनेक्टिंग पाइप का जो डायमीटर है वो होता है हंड्रेड एम एम का। कनेक्टिंग पाइप कौन सा, जो एक कंपार्टमेंट को दूसरे कंपार्टमेंट से ऐड करने के लिए जो बनाया जाता है, यानी कि एक पाइप है जिस पाइप के थ्रू इन करता है वाटर और उसी पाइप के थ्रू आउट जाता है, मतलब इन्फ्लुएंट आउट और इन्फ्लुएंट और एफ्लुएंट के लिए जो पाइप बनाया जाता है उस पाइप का डायमीटर कितना होता है, उससे रिलेवेंट अगर क्वेश्चन आता है इसको, या फिर ऐसा आता है कि आपका जो कनेक्टिंग पाइप है उसका डायमीटर कितना होता है, तो वो डायमीटर बनाया जाता है हंड्रेड एम एम का, ठीक है। तो उसका डायमीटर आपको पता चलना चाहिए। और जो आपकी वेफल वॉल है या पार्टीशन वॉल है उसको कितना ऊंचा रखा जाता है वाटर से, यानी कि लिक्विड से, तो लिक्विड से 15 सेंटीमीटर ऊंचा रखा जाता है, ठीक है। इसके अलावा सोक पिट से क्वेश्चन आता है कि जो सोक पिट है उस सोक पिट का जो डायमीटर है वो कितना हो सकता है, तो diameter not less than 90 centimetre and depth not less than 1.5 metre, यानी कि सोक पिट का जो डायमीटर है वो आपका 90 सेंटीमीटर से कम नहीं हो सकता है, और जो सोक पिट की जो डेप्थ होगी वो आपकी 1.5 मीटर से कम नहीं हो सकती है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में से क्वेश्चन आ चुका है, तो आपको ध्यान रखना है। मिनिमम विड्थ से क्वेश्चन आ चुका है, कनेक्टिंग डायमीटर का जो है वो क्वेश्चन आ चुका है एग्जाम में, तो ये आपको याद रखना है। इसके अलावा मैन होल जो मैंने बताया था, जो ओपनिंग छोड़ी जाती है मैन होल के लिए, वो जो मैन होल होता है आपको भी पता होगा कि मैन होल क्यों छोड़ा जाता है, क्योंकि आपको अगर रिपेयरिंग कर, करनी हो या कोई और इन्वेस्टिगेशन करनी हो तो आपके क्या होगा, उस ओपनिंग का यूज़ किया जाएगा, उस ओपनिंग को बोला जाता है man hole. Man hole spacing depend on the diameter of the sewer. तो आपसे ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा चुका है, ई एस में क्वेश्चन आया था कि जो मैन होल की स्पेसिंग है, मैन होल की जो स्पेसिंग वो किस पर डिपेंड करती है, वो डिपेंड करती है डायमीटर ऑफ द सीवर पर। 415 टू 25 सेंटीमीटर डायमीटर सीवर, स्पेसिंग कितनी होगी, 45 मीटर की। ये भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा चुका है। आपकी 45 मीटर की स्पेसिंग होती है, यानी कि आप ये मान सकते हो कि दो मैन होल है, एक मैन होल यहाँ पर है, दूसरा यहाँ पर, इनके बीच में कितनी स्पेसिंग होगी, इनमें 45 मीटर की स्पेसिंग होगी अगर आपका सीवर का डायमीटर 15 से 25 के बीच में है तो। ओके, तो ये इंपॉर्टेंट था। इसके अलावा आपको पता है पी ट्रैप होता है। ट्रैप क्या होता है बेसिकली कि जैसे मान लीजिए इस तरह से आपने यहाँ पर वाटर होगा, यहाँ पर वाटर होगा, यानी यहाँ से वेस्ट है और यहाँ पे वेस्ट है, यहाँ से इधर वेस्ट जा रहा होगा तो यहाँ पर क्या होता है कि यहाँ पर पानी जमा हो जाता है। अब क्या होता है कि जो बदबू होती है, फाउल गैसेज जो होती हैं, वो इधर से इधर ना जा पाए, इसके लिए क्या होता है यहाँ पर ये जो वाटर है ये सील का काम करता है, ठीक है ना, ये सील का काम करेगा बेसिकली। जो क्या करेगा, तो आपसे अगर एग्जाम में पूछा जाता है कि ट्रैप क्या काम करते हैं, तो ट्रैप का काम क्या होता है, जो फाउल गैसेज है उनको बाहर से अंदर नहीं आने देता है, ठीक है, तो ट्रैप का ये काम होता है। तो आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है पी ट्रैप की सील कितनी होती है, यानी कि जो वाटर की जो हाइट है ये बेसिकली ये सील कितनी होती है, तो ये होती है आपकी 45 एम एम से लेके 75 एम एम तक की वाटर सील होती है पी ट्रैप में। तो ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि पी ट्रैप की सील कितनी होती है, और ट्रैप का काम क्या होता है कि फाउल गैसेस को बाहर से अंदर नहीं आने देना, ठीक है, यानी बदबू को अंदर नहीं आने देना। इसके अलावा आपसे पूछा जाता है कि जो किचन का जो सिंक है उसकी साइज़ क्या होती है, किचन के सिंक की साइज़ क्या होती है, six one zero M M multiply forty, four hundred fifty और टू हंड्रेड फिफ्टी एम एम, इस साइज़ से लेके six one zero, four fifty और टू हंड्रेड एम एम तक मिलते हैं, ठीक है ना। तो अलग अलग साइज़ है, तो हो सकता है यहाँ पर 250 भी हो सकता है और 200 भी हो सकता है। तो ये बेसिकली क्या है, जनरल साइज़ है किसकी, किचन सिंक की, एग्जाम में पूछा चुका है। इसके अलावा जो वॉश बेसिन है उसकी फ्लोर साइड कितनी रखी जाती है, उसकी फ्लोर साइड 75 सेंटीमीटर से 80 सेंटीमीटर तक रखी जाती है, और इसकी जो साइज़ होती है वो तीन सौ पचास इंटू चार सौ पचास एम एम की साइज़ होती है किसकी, वॉश बेसिन की। तो वॉश बेसिन है, इसकी हाइट का एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा चुका है, तो ये आपको याद रहना चाहिए कि वॉश बेसिन की हाइट कितनी होती है। इसके अलावा जो वाटर क्लोसेंट होता है उसका मिनिमम वाटर सील कितना होता है, वो होता है 50 एम एम। तो ये भी एग्जाम में पूछा जा चुका है कि वाटर क्लोसेंट का मिनिमम वाटर सील जो कितना होता है वो 50 एम एम होता है, ठीक है। और अगर आपसे पूछा जाता है पी ट्रैप के लिए, तो पी ट्रैप के लिए 45 से लेकर 75 तक ये वेरी करता है और वाटर क्लोसेंट के लिए 50। इसके अलावा एग्जाम में पूछा जाता है कि जो वाटर क्लोसेंट आपको दिख रहा है इंडियन टाइप का है, ये ये इंडियन टाइप है। बेसिकली देखो इंडियन में भी है ना बहुत सारे टाइप होते हैं, ठीक है ना, इंडियन में भी बहुत सारे टाइप होते हैं, लेकिन ये इंडियन टाइप है, मॉडर्न इंडियन टाइप है। इस मॉडर्न इंडियन टाइप में आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि ये टॉप विड्थ है ये कितनी है, ये जो हाइट है ए ये कितनी है, बी कितनी है। तो ध्यान रखना कि जो ए है ये ए आपकी कितनी है, बी कितनी है, सी कितनी है। तो 300, 450 और 500 आपको याद रखनी है, ठीक है ना। तो ये जो सी है ये सबसे ज़्यादा होती है, ये होती है आपके 500, ठीक है। इसके अलावा ये जो बी है वो होती है आपकी कितनी, 450, और ए है ये वो कितनी होती है, वो होती है 300। तो 300 तो सिर्फ इतनी सी हाइट है, टोटल हाइट 450 है और ये आपकी 500 है। ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट जो पॉइंट थे वो मैं डिस्कस कर रहा हूँ। अब चलते हैं RCC वर्क में। आपसे क्या होता है कि estimate and costing में RCC भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि RCC वर्क में आपसे अगर जैसे मान लीजिए आप अगर आपके पास में डिटेल डिज़ाइन नहीं है, यानी आपके पास में कोई ऐसा कोई डेटा नहीं है डिटेल में जिससे आपको ये पता चले कि कितना स्टील आपने यूज़ किया उस पर्टिकुलर कंक्रीट में, तो स्टील कंक्रीट में आप आइडिया लगाएँ, अप्रोक्सीमेटली आइडिया लगाएँ कि इसमें कितना यूज़ करना होगा RCC वर्क में स्टील। तो उसके लिए क्या होता है कि रफली डेटा यूज़ में लिया जाता है estimate and costing में। तो estimate में कितना आपको रफली आइडिया लेना है उसके बारे में हमको बताता है। तो मान लीजिए अगर आप RCC वर्क कर रहे हैं और आपके पास में स्पेसिफिक जो डेटा होता है वो नहीं है, डिटेल डिजाइन नहीं है, तो उस केस में लिल्टन और स्लैब के अंदर आप 0.7 से 1% तक का आप स्टील मान सकते हैं। बीम में आप 1 से लेकर 2% तक का स्टील मान सकते हैं और कॉलम में आप 1 से लेकर 5% तक का स्टील मान सकते हैं। उसके अलावा फाउंडेशन राफ्ट में, फुटिंग में आप 0.5% से 0.8% तक का स्टील मान सकते हैं। तो ये बेसिकली कब काम आते हैं, ये काम में आते हैं जब आपको मान लीजिए estimate आपको निकालना है किसी पर्टिकुलर बिल्डिंग का या किसी प्लान का, और estimate करने के लिए आपको ये नहीं पता है कि मेरे को जो बीम रेडी करना है उस बीम में कितना परसेंटेज स्टील है, आपको नहीं पता है, तो उस केस में आपको कुछ ना कुछ डेटा मानना होगा। तो जो डेटा मानना होगा वो कितना होगा, लगभग 1% से लेकर 2% होगा, डिपेंड करता है आपका किस तरह की ड्राइंग है। ओके, तो ये वहाँ ये डेटा काम आएगा। जैसे आपको समझ में नहीं आ रहा होगा ये क्यों मुझे बताया जा रहा है, डेटा क्या है, ये परसेंटेज इसका यूज़ क्या है, तो उसका यूज़ आपको समझ में आना चाहिए। estimate निकालने के लिए इसका यूज़ किया जाता है जब आपको ये नहीं पता एग्जैक्टली कि कितना मुझे स्टील यूज़ में लेना है। ओके, उसके अलावा आपके bar bending schedule के क्वेश्चन आते हैं कई बार। बेसिकली bar bending schedule का अलग से एक कोड है, अलग से एक बहुत बड़ा टॉपिक है, लेकिन जो एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं bar bending schedule के, वो मैं आपको 2-3 क्वेश्चन बता रहा हूँ। देखिए, पहला तो क्वेश्चन आता है केस नंबर 1, जब आपके बोथ साइड में आपके हुक हों, मतलब कि आपका इस तरह से आपका रेनफोर्समेंट हो, उस रेनफोर्समेंट फिर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है लेंथ ऑफ बार का, कि लेंथ ऑफ बार कितनी होगी, ठीक है। तो लेंथ ऑफ बार हो जाती है L plus eighteen diameter of the bar. अब L plus eighteen diameter of bar कैसे हो जाएगी ये मैं आपको बताने वाला हूँ। देखिए, यहाँ पर ध्यान से समझना, यहाँ तक की जो डिस्टेंस है, यहाँ तक की समझना, एकदम आउट टू आउट, उस डिस्टेंस को मैं बोल रहा हूँ, उस लेंथ को मैं बोल रहा हूँ एल, एकदम आउटर टू आउटर। तो यानी कि आप मान के चलिए कि मैंने यहाँ से यहाँ तक की लेंथ को मैंने बोल दिया एल है ये, तो उसके अलावा इस एल के अलावा यहाँ पर क्या होगा कि इसको इस तरह से हुक बनाया गया है, ठीक है ना, इस तरह से हुक बनाए गए हैं। यानी कि इस एल में अगर मैं ये हुक की लेंथ जोड़ दूँ, ठीक है ना, ये हुक की लेंथ अगर मैं जोड़ दूँ तो टोटल लेंथ आ जाएगी। तो समझना L plus eighteen diameter of the bar मैं कर रहा हूँ, तो यानी जो हुक है वन साइड का हुक, इसकी लेंथ कितनी होगी, तो वन साइड का हुक की लेंथ होती है नाइन इंटू डी, और इधर भी कितनी हो जाएगी नाइन इंटू डी। तो नाइन डी नाइन डी से क्या हो जाएगा कि कितना हो जाएगा आपका एटीन डी हो जाएगा। तो एटीन डी मैंने ऐड कर दिया, यहाँ पर टोटल आ जाएगा। अब इसमें भी ये समझना ना, ये टोटल कैसे होता है कि जो टोटल लेंथ होगी आपकी हुक की वो इस तरह से बनी हुई है, तो उसमें कुछ लेंथ तो ये वाली है और कुछ लेंथ ये वाली है, समझ रहे होंगे बात को। जो हुक बनेगा उस हुक में आपको इस तरह से राउंड करके फिर बनाना होगा। तो इसमें दो पार्ट है, एक पार्ट तो है ये वाला और एक पार्ट है ये वाला, तो दोनों अलग अलग हैं। तो ये जो पार्ट होता है जिस ये वाली लेंथ प्रोवाइड की जाती है ये तो होती है फोर डी, जितना आपने राउंड किया है वो आपका होता है डी, और जो एक्स्ट्रा लेंथ प्रोवाइड की जाती है वो होती है डी। तो फोर फोर एट और ये वन नाइन, तो इस तरह से नाइन डी आता है टोटल, ठीक है। तो ये आपका कितना हो जाएगा टोटल नाइन डी। अब नाइन इधर है, नाइन है तो एटीन डी, तो ये इस तरह से लेंथ आती है एटीन डी। अब एक चीज़ ध्यान रखना कि जो एल है, ये एल क्या है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम अगर आपको क्वेश्चन करना है तो एल समझना, L length of the beam और slab minus two end cover, मतलब ये आपकी जो स्लैब है या बीम है उसकी लेंथ है एल, बट इसमें ध्यान रखना कि दोनों कवर माइनस किए गए हैं। फॉर एग्जाम्पल आपके मान लीजिए इस तरह से बनाया गया है और आपको ये स्लैब है या बीम है उसकी टोटल लेंथ दे दी आपको ट्वेल्व मीटर मान लीजिए, ठीक है। तो अब आपको यहाँ पे रेनफोर्समेंट प्रोवाइड किया गया होगा इस तरह से। तो अब आपको क्या करना है, जब एल निकालना है, एल ये कैपिटल एल जिसकी वैल्यू निकालनी है, तो उसमें क्या करना होगा कि इधर वाला कवर और इधर वाला कवर ये माइनस करना होगा, तो ये हो जाएगा बारह माइनस कवर, और कवर कौन से, बोथ कवर, दोनों कवर आपको हटाने हैं, तब जाके ये एल की वैल्यू आएगी। यानी आप ये मत समझ लेना कि टोटल बाहर से बाहर दे रखी तो बारह मीटर हो जाएगी, ये बारह, ये एल कब आएगी, जब आप दोनों कवर्स को माइनस कर दोगे तब आएगी, तो ये ध्यान रखना, ठीक है। इसके अलावा केस नंबर टू की बात कर लेते हैं। जब आप बार को क्रैंक कर दें 45 डिग्री या बेंट अप बार हो, तो इस तरह से अगर आप क्रैंक कर देते हैं 45 डिग्री के एंगल से यहाँ पे मोड़ देते हैं, तो उस केस में क्या होगा, तो ध्यान रखना कि जब इसको क्रैंक किया जाएगा तो ये लेंथ क्रैंक की जाती है, ये लेंथ आपकी कितनी होती है, ये लगभग होती है आपकी एल बाई फोर से एल बाई फाइव तक की जो लेंथ है, वहाँ से इसको क्रैंक किया जाता है, ये नहीं मोड़ा जाता है, एल बाई फोर से लेकर एल बाई फाइव तक, ठीक है, वहाँ से फोर्टी फाइव डिग्री के एंगल पर मोड़ा जाता है इसको। तो अब आपकी लेंथ हो जाती है एल बराबर zero point eight four D plus eighteen diameter. अब देखो एटीन डायमीटर जो है ये वाला जो पार्ट है और एल है ये तो पुराना वाला ही है, क्योंकि आपने बेसिकली ये और इस तरह का काम तो आपने पहले भी किया ही था कि हुक बनाए थे और स्ट्रेट थी। अब इसमें एक नया काम हो गया है कि आपने यहाँ से और यहाँ से इसको क्रैंक कर दिया इस तरह से, क्रैंक किया है तो इसकी लेंथ एक्स्ट्रा आएगी। इसकी जो एक्स्ट्रा लेंथ आती है वो कितनी आती है, Zero point four eight D, zero point eight four, sorry, zero point eight four D आती है। अब ये ध्यान रखना कि यहाँ पे जीरो पॉइंट एट फोर जो डी आ रही है, इसमें अगर आप 30 डिग्री इंक्लाइन करते हैं या 40 डिग्री इंक्लाइंड है तो उस केस में ये 0.54 आता है in place of the 0.84। यानी कि अगर यही फॉर्मूला अगर आपको 30 डिग्री इंक्लाइंड के लिए बनाना होता तो फॉर्मूला क्या बनता, L plus zero point eight four D की जगह पर ये तो हट जाता, इसकी जगह क्या आ जाता, zero point five four D plus eighteen dia of bar, तो इस तरह से आ जाता। अब क्वेश्चन बनता है कि जो स्मॉल डी है, स्मॉल, स्मॉल डी का मतलब क्या है, तो ध्यान से समझना, स्मॉल डी का मतलब क्या है कि जब आप जैसे जब आपने अगर बार बना, ये आपका क्रॉस सेक्शन है बीम का, ठीक है, ये क्रॉस सेक्शन है, उसकी डेप्थ होगी, ये इसकी विड्थ होगी, तो ये जो डेप्थ है तो मतलब टॉप फाइबर और बॉटम फाइबर इनके बीच की जो हाइट होती है इसको बोला जाता है डी से। ये डी स्मॉल डी है, वो डायमीटर नहीं है, यहाँ पे आता है डायमीटर। तो ये बेसिकली ये हाइट होती है कि आपका जो रेनफोर्समेंट है उन रेनफोर्समेंट की हाइट कितनी है, ठीक है ना, वो रिप्रेजेंट करता है स्मॉल डी से। तो ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट थे, ये मैंने बताने की कोशिश की है। अब इसके अलावा देखो दो तीन चीज़ें हैं जो आपको शायद नहीं पता होगी, उनके बारे में डिस्कशन कर लेते हैं कि जो टेल टेल्स बोलते हैं ये क्या होता है, यानी डेडमैन क्या होता है। estimate में एक आपके टर्म आएगी डेडमैन, तो डेडमैन क्या होता है, इसका क्या काम होता है, यानी है क्या ये डेडमैन, सुना होगा आपने, अगर नहीं सुना है तो बताइए डेडमैन क्या होता है, आइडिया लगाइए, या टेल टेल क्या होता है। तो देखो डेडमैन या टेल टेल का मतलब क्या होता है, ये एक टर्म होती है जो estimate and costing में काम आती है बेसिकली। ये बेसिकली काम आती है एक्सकवेशन में, तो determine the average depth of the excavation. जो एक्सकवेशन अगर आपको कहीं पे, अ, मिट्टी बाहर निकालनी खोदना है, ये पर्टिकुलर एरिया है, ठीक है। अब ये जो एरिया है ये पर्टिकुलर क्या है, प्लेन एरिया नहीं होगा या बहुत बड़ा एरिया होगा, तो उस केस में क्या करना होगा आपको, एवरेज एक्सकवेशन कितना हुआ है, कितना करना है, उसके बारे में अगर आपको आइडिया लगाना है तो उस केस में क्या होगा कि बीच बीच में क्या है, थोड़ा थोड़ा डिस्टेंस पर कुछ पर्टिकुलर इंटरवल पर इनको क्या किया जाता है, एक जैसे अपन कब्र बनाते हैं उस कब्र की तरह खोदा जाता है, ठीक है ना, कब्र की तरह से खोदा जाता है और उनकी जो डेप्थ है वो मेजर कर ली जाती है, फिर इसकी डेप्थ मेजर कर ली जाए, इसकी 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 तीनों की, उनका एवरेज देख लेंगे और इससे हम आइडिया लगा लेंगे कि इस पूरे एरिया में जो हमने एक्सकवेशन किया उसकी एवरेज डेप्थ कितनी होगी। तो ये जो है कब्र की तरह देखने में लगता है, इसलिए इसका नाम रखा जाता है डेड मैन, और टेक्निकल नाम है इसका टेल टेल, ठीक है। तो ये टेल टेल या डेड मैन है, इसका काम क्या है, एवरेज जो एक्सकवेशन की जो डेप्थ है वो पता करने का काम है। इसके अलावा कंटिजेंसी जो चार्जेस होते हैं, इसका मतलब क्या होता है, कंटिजेंसी चार्जेस वो चार्जेस होते हैं जो इंसिडेंटल होते हैं, मतलब जो पहले से हम क्या है जिनको हम नहीं पता कर सकते कि ये ये आने वाले हैं क्या, मतलब ये ऐसी घटनाएँ जो घट सकती है, यानी कि वो खर्चा जिसको हम कभी भी हम प्रोबेबल कॉस्ट में नहीं काउंट कर सकते, यानी जिसका हम आइडिया पहले से नहीं लगा सकते, ठीक है, वो जो खर्चा होता है वो कंटिजेंसी चार्जेस में आता है। और ये ध्यान रखना जो कंटिजेंसी चार्जेस वाला खर्चा है वो किसी भी और आइटम में स्पेसिफाई क्लासीफाई नहीं होता है। मतलब आप ये चाहें कि कंटिजेंसी चार्जेस हम पहले से कॉस्ट करके और किसी और में काउंट कर दे तो वो नहीं किया जाता है। तो स्पेशली ऐसा जो एक्सपेंसेस है जो किसी और में काउंट नहीं किया जाता है और ये एक्सीडेंटल चार्जेस में काउंट किया जाता है, ठीक है ना। तो वो कहलाता है आपका कंटिजेंसी चार्जेस। इसके अलावा वर्क चार्ज एस्टेब्लिशमेंट, ये टर्म मैंने बताई थी, आपसे पूछा भी था कि इसका मतलब, मतलब क्या होता है। देखो वर्क चार्ज एस्टेब्लिशमेंट बेसिकली क्या होता है कि जब हम किसी प्रोजेक्ट के ऊपर वर्क करते हैं, ठीक है ना, तो उस प्रोजेक्ट को एस्टेब्लिश करने के लिए हमको कुछ एक्स्ट्रा वर्कर की रिक्वायरमेंट होती है। वो जो वर्कर के लिए जो खर्चा होता है, जो एम्प्लॉयज़ होते हैं, उनको, अ, काउंट किया जाता है वर्क चार्ज एस्टेब्लिशमेंट में। फॉर एग्जांपल मान लीजिए ये पर्टिकुलर कोई प्रोजेक्ट है, ये कोई ज़मीन है, आपने प्लॉट लिया है और यहाँ पर आपको बहुत बड़ी बिल्डिंग्स बनानी है, ठीक है। तो उसके लिए क्या करना होगा, सबसे पहले आप क्या करोगे, एक छोटा सा ऑफिस टाइप से यहाँ पर बनाओगे या एक छोटा सा एक कमरा सा बनाओगे और वहाँ पर एक दो लोगों को या चौकीदार वगैरह को रख, रखोगे वहाँ पर, जिसका काम क्या होगा कि इस पूरे प्लॉट की या यहाँ पर जो भी काम हो रहा है उसकी देखभाल करना, ताकि कोई भी यहाँ से कोई सामान वगैरह चोरी ना हो या कोई और किसी भी तरह का नुकसान ना हो। तो ये जो आपने यहाँ पर आदमी रखा है, गार्ड रखा है, चौकीदार रखा है, तो इसका जो खर्चा होगा वो खर्चा आपका काउंट किया जाएगा इसमें वर्क चार्ज एस्टेब्लिशमेंट में। यानी कि ऐसे लोग जिनको आप अपॉइंट कर रहे हो किसके लिए, इस पर्पज से कि आपका जो भी, अ, प्रोजेक्ट है उसको एस्टेब्लिश कर सको और जैसे ही प्रोजेक्ट आपका कंप्लीट हो तो उन लोगों को आप क्या कर सको, फिर बाहर निकाल सको। यानी कि टेम्प्रेरी बेसिस पर जो लोग अपॉइंट किए जाते हैं ताकि आप अपने प्रोजेक्ट को एस्टेब्लिश कर सको, उनको बोला जाता है वर्क चार्ज एस्टेब्लिशमेंट में, मतलब उनको काउंट किया जाता है उस खर्चे में, ठीक है। अब ये ध्यान रखना, यहाँ पर जो भी गार्ड वगैरह जो भी होंगे, ये टेक्निकल स्टाफ है या नॉन टेक्निकल स्टाफ होगा जो वर्क कर रहा है इसके लिए, उनके अलावा कुछ लोग और, और होते हैं जैसे नॉन इंडस्ट्रियल स्टाफ होता है। तो ध्यान रखना वर्क चार्ज एस्टेब्लिशमेंट में नॉन इंडस्ट्रियल स्टाफ काउंट नहीं किया जा सकता, यानी कि जो टाइपिस्ट है, क्लर्क है, ड्राफ्टमैन है, तो ये जो होते हैं ये कभी भी वर्क चार्ज एस्टेब्लिशमेंट काउंट नहीं किए जा सकते। ध्यान रखना ये इंपॉर्टेंट है, अगर एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है तो आपका जवाब ये होना चाहिए, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट थे जिनको मैंने डिस्कस कर लिया है और कोशिश की है जल्दी से आपको जितनी चीज़ें मैक्सिमम मिल सके वो मैंने प्रोवाइड की है। अब देखो जो थ्योरी वाला पार्ट था वो लगभग कंप्लीट हो चुका है, ठीक है ना। और estimate का अब ये मान के चलिए कि आपने 80% estimate पढ़ लिया है, अभी जो 20% estimate है ये बेसिकली ये कवर होगा आपके क्वेश्चन से, previous year question of SSC JE से, और साथ में जो मैंने 100 क्वेश्चन का जो सेट है मेरा इंपॉर्टेंट 100 क्वेश्चन का, उनसे आपका 20% कंप्लीट हो जाएगा। तो इस तरह से फिर आप क्या है 100% आप अपनी estimate and costing का जो कोर्स है वो कंप्लीट कर सकते हैं। अभी जो 20% वाला जो बाकी का है जिसमें क्वेश्चंस करवाने वाला हूँ, ये डिपेंड करता है आपके ऊपर। अगर आप इन वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करते हो, अपने दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक आते हैं इस पर, तो मैं जल्दी से जल्दी मैं इन 20% को भी कंप्लीट करवाऊंगा, यानी कि जो क्वेश्चंस हैं उनकी सीरीज में बहुत जल्दी लाने वाला हूँ। तो वीडियोज़ को लाइक करो, अपने दोस्तों को शेयर करो। अगर आपको कोई डाउट है तो आप मेरे जो Telegram में है उस Telegram से जुड़ सकते हो या व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ सकते हो। तो बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू।